कि अलो गाइज अमनी का लास्ट ताइम लास्ट पार्ट में देखा था था वीच बल्फ फिल ग्लो ब्राइटर और अमनी सिर्इस अगर वही बल्फ अगर पैरलर है इस कॉम्बिनिशन में 40 वैट बल्फ में स्लोएस रेटिंग बल्फ ब्राइटर तो अभी हम नेक्स्ट है पल्फ टू बल्फ पैरलर है और वही एक 60 वैट है एक 40 वैट है तो इसमें से कौन से एक्जाटली ज्यादा ब्राइट होगा तो हम वन बाइवन देखते हैं तो हमें पता है होल्फ इस रेटिंग इस सेम वैटज रेटिंग इस डिफरेंग हीर वैटज रेटिंग इस डिफरेंग वन इस अ 40 grad 1 is 60 grad right ओर P40 को मैंने 1 बोला है P60 को मैंने 2 बोला है अप्रोच इस बल्प रजिस्टन्स अगर मुझे calculate करना है तो बल्प रजिस्टन्स calculate के लिए 2 formula आएंगे कुंसे 2 formula ले P is equal to V square by R 40 and I square R 40 लेकिन मुझे बता है manufacturer ने मुझे P दिया है and voltage rating दिया है manufacturer ने current rating नहीं दिया है तो मुझे यह formula यूज कर सकते है कि हम यह formula at least R 40 मतलब resistance निकालने के लिए हम यह formula नहीं use कर सकते हैं हमने कौन सा formula यूज किया है फिल इस formula हमने यह वाला formula यूज किया उस basis पर हमने बोला है P 40 is inversely proportional to R 40 चो एट लिस्ट हम comparatively अगर दिखा जाए 40W resistance और 60W resistance का resistance तो दोनों का resistance comparatively अगर हम चेक करें तो कौन सा ज्यादा होगा तो definitely R 40 ज्यादा होगा यस तो हम देखते हैं यहाँ पर R 40 from rating R 40 is more right तो यहाँ पर ही clear होगे कि R 40 ज्यादा होगा now rating से तो पता चल गया हमने यह तो हमने series में भी देखा था R 40 ज्यादा है तो अभी exactly हमें देखना है कि पीच बल्ब यह बल्ब ज्यादा गलू होगा यह यह बल्ब ज्यादा गलू होगा वह हमें clear करना है अभी हम देखेंगे from power consumptions कैसे हम resistors निकाल सकते हैं power consumption तो power consumption का formula हमें पता है power consumption के आगे तो फॉर्मूले आर दे राइट सेम हमने जो power consumption के फॉर्मूले देखे दो तो दाट इस वन सप्लाय होल्टेश स्टेर डिवाड़ेड़ बाई R 40 आनि करन थूद फूर्ट फॉर्टी वैडबल एन R 40 यह दोनों फॉर्मूले जो है तो द देखे आपे R 40 जो 40 वैट है यह फॉर्मूला मुझे करन पता नहीं इस में का कितना है तो I don't know about this current हमें यह करन पता है कितना है हमें आए 60 करन पता है किया नहीं आमें यह करन पता नहीं तो हम इससे नहीं इस सब्सक्राब को इतना पता है कि 40 आण 60 वैट को संवर्ट्च गारा है तो हम इस फॉर्मूलों को इस फॉर्मूलों के नहीं यूज कर सकते, अब यहाँ पे आते हैं, कि यह इस फॉर्मूले से हम एक result तो हम दिगाए कर सकते, क्या result आएगा हमारा, तो result हमारा यह रहेगा, कि P40 is now inversely proportional to R40, same as the C60, यह दोनों भी अगर देखा जाए, तो यहाँ पे P60 and P40 inversely proportional to R40, इससे बता सकते हैं, P60, P60 is much more greater, तो इससे हम results बता सकते हैं, तो हमारा यहाँ पे finally results आ चुका है कि P60, अब यहाँ हमें total power consumption का same formula है कि यहाँ पे power actually add होती है, यहाँ पे 40W और 60W power is nothing but your 100W power, actually देखा जाए, तो यह हमारे home applications में यही combinations use होता है, parallel combinations, right, bulb 2 and bulb 1 in parallel, इसलिए हम अगर हमने 2 bulb market से लाए और हमने अमारे घर पे यह 2 bulb लगाए, तो definitely उनका वैट rating add होगा और हमको इतना ही brightness मिलेगा, right, तो हमने conclusion इससे क्या निकाला है, तो 60W bulb is more bright, right, rather than 40W bulb in parallel, okay, तो हम यहाँ पे अभी part from part 1 and part 2 से हम यह बता सकते हैं, कि 40W bulb अगर सीरीज में, 60W bulb अगर सीरीज में, तो कौन सा bright होगा, कौन सा, तो यह value नहीं है, 60W और 40W यह value नहीं है, हम यह बोच सकते हैं कि bulb 1 rating is less than bulb 2, हम ऐसा कर सकते हैं, फिर हो सकता है, 20W, 40W, 40W, 100W, 80W, 20W, एक बल्प की rating का में, एक बल्प की rating जादा है, यहाँ पे आप हम conclusion प्याते, conclusion से हमें, first conclusion मेंने यह निकाला है, from part 1, कि अगर if there is a series, तो बल्प अगर series में connected है, तो lowest rating बल्प, lowest rating बल्प याद रखना, lowest rating बल्प will be brightest more, यह हम clear कर सकते हैं, conclusion मेंने निकाला है, from part 1, वीडियो, अगर आपने part 1 वीडियो नहीं देखा है, तो please, वीडियो आप देख सकते हैं, second conclusion मेंने यह निकाला है, इस वीडियो से, इस part से, कि अगर parallel combination से, तो highest rating बल्प is brightest, तो इस से हम पता चलता है, तो हम यहाँ पे exactly, यहाँ पे, suppose there is low weight rating bulb, there is a high weight rating bulb, अगर ऐसे, दो बल्प है हमारे पास, 1 bulb, 1 low weight है, 1 high weight है, और हमारे पास, suppose parallel combinations है, और यहाँ पे मेरा series combination है, तो अगर parallel combination है, तो कौनसा bulb brightest होगा, parallel combination है, highest bulb rating, अगर series combination है, तो कुन सा ब्राइटेस होगा this one glow brighter तो यहां से हम यह चीज बता कर सकते हैं अग हमने पार्ट थर्ड में रेटिंग स्थूरी डिफरेंट ली है पार्ट थर्ड हम देख सकते हैं नेक्स पार्ट में हमको और भी एक अलग कॉंबिनेशन देखने को मिलेगा सो यहां पर रूप सकते हैं राइट